नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका PCS Sarathi में। आप हैं मेरे साथ, मेरा नाम है Sumit Kumar और हम साथ में यहाँ पर हिस्ट्री पढ़ते हैं PCS Saarthi. जैसा कि आप जानते हैं, ये एक पीसीएस एग्जाम्स के लिए डेडिकेटेड चैनल है। ये एक StudyIQ का ही initiative है। यहाँ पर आप मेरे साथ हिस्ट्री पढ़ते हैं, जो कि दोपहर में दो बजे हम क्लास लेते हैं और शाम को छः बजे आप मेरे साथ पढ़ते हैं art and culture. दोस्तों, पीसीएस एग्जाम के लिए ये एक dedicated high quality content provide कराने वाला चैनल है, जिस पर आपको पीसीएस से रिलेटेड सभी तरह के सब्जेक्ट्स कवर होंगे। ऑल इंडिया लेवल पर पूछे जाने वाले सब्जेक्ट्स जो हैं, जैसे history, art and culture, polity, वो सब यहाँ पर आप कवर करेंगे। और उसके अलावा जो आपके स्टेट के स्पेसिफिक सब्जेक्ट हैं, जैसे कि अगर आप उड़ीसा से तैयारी कर रहे हैं तो उसका करंट अफेयर भी आपको मिलेगा और उससे रिलेटेड चीज़ें भी आपको मिलेगी। ठीक है दोस्तों, तो जो भी अभी फ़िलहाल ऑल इंडिया लेवल पर इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं, जैसे कि हिस्ट्री, पॉलिटी, तो मेरे साथ आप पढ़ रहे हैं हिस्ट्री। और हम लेते हैं, आप जैसा कि जानते होंगे, दो बजे हमारी क्लास होती है हिस्ट्री की। रोज़ दो बजे हमारी क्लास होती है हिस्ट्री की और शाम को छः बजे हमारी क्लास होती है art and culture की। तो अभी हम पढ़ रहे हैं art and culture और आज की क्लास में, आज के सेशन में हम पढ़ेंगे कि जो गुप्ता समय का आर्किटेक्चर और कल्चर था, आर्ट, उस समय की कौन-कौन सी आर्ट फॉर्म्स थी, उन सबको हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो दोस्तों, आपको सबसे पहले काम करना है कि आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, अपने साथ जो आपके दोस्त हैं उन सबको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ताकि जो भी पीसीएस की तैयारी आपके साथ कर रहे हैं, आपकी तैयारी एक ग्रुप में अच्छे से एक अच्छे हेल्दी डिस्कशन के साथ हो पाए। ठीक है दोस्तों, तो इस बात को बिल्कुल मत भूलिएगा, PCS Sarathi StudyIQ का ही एक initiative है जिसको आप ऑलरेडी बहुत लंबे समय से ऑलरेडी जानते हैं। चलिए शुरू करते हैं। गुप्ता समय का जो art and culture था उसको यहाँ पर समझते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको समझना होगा कि गुप्ता समय की जब बात होती है तो हम किस एरिया की बात कर रहे हैं। ये देख सकते हैं, गुप्ता समय पे जो उनका शासनकाल था उस समय उनका साम्राज्य कहाँ तक फैला हुआ था। गुप्ता समय की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं कि फोर्थ, यानी कि अगर बात करें लगभग 300 से 500 या 550 एडी तक गुप्ता काल हमें देखने को मिलता है। भारत के इतिहास में लगभग यहाँ पर आप देखेंगे 200 से 250 वर्ष का जो शासनकाल रहा है वो यहाँ पर इतने लंबे एरिया पर रहा है किनका, गुप्ताज का। ठीक है, तो गुप्ता का शासनकाल हम देखते हैं लगभग 250 वर्ष का शासनकाल रहा है और इतने बड़े एरिया पे रहा है, तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट साम्राज्य है। और इसलिए भी इंपॉर्टेंट है, सिर्फ और सिर्फ ज्योग्राफिकल इसका एक्सपेंस यानी कि विस्तार इतना बड़ा नहीं था, सिर्फ इसलिए ही इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि इसका ज्योग्राफिकल एक्सपेंस बहुत बड़ा था। उसके अलावा आप देखेंगे कि जो गुप्ता समय था उस समय जो आर्किटेक्चर था, टेम्पल आर्किटेक्चर, बाकी जो आर्किटेक्चर था उसकी नज़र से अगर देखा जाए या साइंस एंड टेक की मदद से देखा जाए तो इसको एक गोल्डन फेज कहा जाता है इंडिया की हिस्ट्री में आर्ट एंड आर्किटेक्चर के लिए। ठीक है दोस्तों, तो gupta period को आर्ट एंड आर्किटेक्चर की दृष्टि से जब आप देखते हैं तो आप पाएंगे कि वो इंडिया की हिस्ट्री में एक गोल्डन फेज यानी बहुत ही अहम भूमिका रखता है, बहुत इंपॉर्टेंट फेज के रूप में जाना जाता है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जो शुरुआती जो शासक थे वो ज़्यादातर बुद्धिस्ट थे, लेकिन जब गुप्ता समय आगे बढ़ता गया तो बाद में आपको देखने को मिलेगा कि वहाँ पर बाकी ऐसे शासक मिले जो आपको देखने को मिलेगा जो ब्राह्मणिकल, जो यानी कि हिंदू जो हिंदुइज्म है उसको फॉलो करने वाले शासन थे, शासक थे ज़्यादातर, लेकिन वो बाकी धर्मों के प्रति भी काफ़ी ज़्यादा उदार और टॉलरेंट थे। तो यहाँ पर ऐसा देखने को नहीं मिलता कि जो हिंदू शासक थे उन्होंने किसी पर अत्याचार किया हो, इतना ज़्यादा यहाँ पर ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता। और टेम्पल आर्किटेक्चर जो है दोस्तों, ठीक है, वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि लेटर, यानी अभी जैसे मैंने बात की कि जो बाद के शासनकाल के जो राजा और शासक थे वो हिंदू धर्म को बढ़ावा देते थे और हिंदू धर्म का प्रचार प्रसार करते थे और हिंदू धर्म से ही संबंध रखते थे। तो आप देखेंगे कि बाद के समय में यहाँ पर आपको मिलेगा कि टेम्पल आर्किटेक्चर जो है वो लेटर गुप्ता के समय पे डेवलप हुआ और उससे पहले वाले जो शासक थे उनके समय पर आप देखेंगे कि बुद्धिस्ट जो आर्किटेक्चर था वो ज़्यादा आगे बढ़ा और उसका प्रचार प्रसार ज़्यादा हुआ। ठीक है दोस्तों, तो टेम्पल आर्किटेक्चर काफ़ी अपने अच्छे समय में यहाँ पर पहुंच गया था। उसके बाद बुद्धिस्ट और जैन आर्ट जो थी वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, वो भी अप, उनका भी एक तरह से गोल्डन समय चल रहा था। ठीक है दोस्तों, उनका भी एक तरह से स्वर्णिम काल चल रहा था, जो जैन और बुद्धिस्ट और साथ साथ जो हिंदू आर्किटेक्चर था, तीनों का यहाँ पर स्वर्णिम काल चल रहा था। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर देखते हैं जो अब बात मैंने आपको कही ऑलरेडी वही लिखी है। उसके अलावा जो तीन जो भगवान थे, तीन तरह के भगवानों का यहाँ पर देखने को मिला कि इनकी पूजा अर्चना यहाँ पर देखने को मिली गुप्ता समय में कि इनका प्रचलन ज़्यादा बढ़ा। और ये कौन से थे? ये थे जो उत्तरी भारत है, उत्तरी भारत में विष्णु भगवान की पूजा देखने को मिली और जो साउथ इंडिया था उसमें भगवान शिव की पूजा की का प्रचलन ज़्यादा बढ़ा और जो ईस्ट इंडिया था, ईस्टर्न पार्ट था इंडिया का, वहाँ पर शक्ति कल्ट यानी कि जो शक्ति जो जैसे माता दुर्गा हैं उनकी पूजा करने वाले आपको प्रचलन देखने को मिलेगा। ठीक है, और ये हमें देखने को मिलता है नॉर्थ में आप देखेंगे तो भगवान विष्णु की पूजा करने का प्रचलन था और यहाँ पर साउथ में भगवान शिव की, और ईस्ट में आप देखेंगे तो शक्ति यानी कि माँ जो माँ दुर्गा है उनका यहाँ पर देखने को पूजा आपको देखने को मिलती है। और यही रीज़न है, अगर आप आज का भी कल्चर फॉलो करेंगे, अगर आप आज के कल्चर को भी देखें भारत के, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि वैष्णविज्म जो मानने वाले लोग ज़्यादा हैं। साउथ में आपको शैविज्म, ठीक है, यानी शिव भगवान को मानने वाले, अगर आप पुराने मंदिर भी देखेंगे, अगर एंशिएंट टेम्पल्स देखेंगे, अगर आप साउथ इंडिया के, दक्षिण भारत के अगर आप पुराने मंदिर देखेंगे तो उसमें भी देखने को मिलेगा कि ज़्यादातर टेम्पल आपको भगवान शिव के प्रति समर्पित मिलेंगे। उसी तरह से अगर आप देखेंगे दुर्गा पूजा का बहुत बड़ा महत्व है, कामाख्या टेम्पल देखने को मिलेगा। तो इसी तरह से आप देखेंगे जो ईस्ट जो टेम जो ईस्ट इंडिया है वहाँ पर किसकी पूजा होती थी, वहाँ पर शक्ति शक्ति कल्ट की, यानी कि देवी की पूजा होती थी, माता दुर्गा की पूजा होती थी। ठीक है दोस्तों, चलिए अब यहाँ पर बात करते हैं कि आर्किटेक्चर जो था वो क्या था, कितने तरह के आर्किटेक्चर पढ़ेंगे। तो यहाँ पर हम सबसे पहले पढ़ेंगे, यहाँ पर आर्किटेक्चर में केव्स पढ़ेंगे और फिर स्तूप पढ़ेंगे। ठीक है दोस्तों, तो आर्किटेक्चर जो है उसमें हम स्तूप पढ़ेंगे। अब यहाँ पर कहता है कि आर्किटेक्चर जो था वो लगभग एक कांस्टेंट फेज में, यानी कि उसमें कुछ बहुत ज़्यादा बड़े बदलाव नहीं हुए। जो आर्किटेक्चर था, केव आर्किटेक्चर जो था वो कंटिन्यू रहा। हम जानते हैं कि केव आर्किटेक्चर जब हम पढ़ रहे थे तो वो कहाँ से शुरू हुआ था, मौर्यन काल से शुरू हुआ था। ठीक है दोस्तों, मौर्यन काल से हमने देखा कि केव आर्किटेक्चर की शुरुआत हुई। और दो और कौन से उसके एग्जाम्पल हमें याद हैं, कौन सी, बराबर केव्स, ठीक है, और दूसरे का एग्जाम्पल आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। बराबर केव्स के साथ एक और इंपॉर्टेंट केव है जो मौर्यन काल में, मौर्यन समय में हम पढ़ते हैं, उसका मुझे एग्जाम्पल बताइए। तो हम जानते हैं मौर्यन समय में शुरुआत हुई किसकी, रॉक कट, जो रॉक कट जो आर्किटेक्चर था, यानी कि केव इंसानों द्वारा काट कर बनाई जाने लगी, पहाड़ों में से, चट्टानों में से काट कर उनमें रहने लायक कमरे और बड़े बड़े हॉल बनाए जाने लगे। तो रॉक कट आर्किटेक्चर की शुरुआत कब दिखती है, मौर्यन टाइम में। तो सेम डेवलपमेंट जो है वो यहाँ पे देखने को मिला, वो ऐसे ही चलता रहा, इसमें कोई बहुत बड़े बदलाव नहीं हुए। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट बदलाव हमें देखने को मिलता है और वो है मुरल पेंटिंग्स। यानी कि अब केव आर्किटेक्चर में आपको केव आर्किटेक्चर के साथ साथ आपको उसके अंदर पेंटिंग्स भी दीवारों पे देखने को मिलने लगी, जैसे अजंता की और एलोरा की गुफाओं में। ठीक है दोस्तों, तो ये जो पेंटिंग थी इनको हम कहते थे मुरल पेंटिंग्स। क्यों? क्योंकि ये दीवार पर की जाती थी। तो दीवार पे की जाने वाली इन पेंटिंग्स को हम कहते हैं म्यूरल पेंटिंग्स। चलिए तो इसकी एग्जाम्पल आप देख लेते हैं। ठीक है, इसका मैं आपको एग्जाम्पल दिखाता हूँ पेंटिंग्स का।
ये रहा, ठीक है दोस्तों, ये रही मुरल पेंटिंग्स का आप एग्जाम्पल यहाँ पर देख सकते हैं। अजंता की गुफाओं में मुरल पेंटिंग्स का यहाँ पर आप अच्छा एग्जाम्पल देख सकते हैं। ये दीवारों पर की गई पेंटिंग थी और इन पेंटिंग को जिस तरीके से किया जाता था, अब आप ये देखिए कि हज़ारों साल पहले ये पेंटिंग्स की गई थी और आज तक ये पेंटिंग्स इतनी ज़्यादा फेमस क्यों हैं। दोस्तों ये पेंटिंग्स इसलिए इतनी ज़्यादा फेमस हैं क्योंकि इतने सैकड़ों हज़ारों सालों बाद भी इन पेंटिंग्स के जो जो इनकी पेंटिंग्स का इनका जो क्वालिटी है, इनकी इनकी क्वालिटी उतनी ख़राब नहीं हुई है और बहुत अच्छी स्थिति में ये अभी पाई जाती हैं। तो वो जो टेक्निक थी उसमें कुछ खास बात रही होगी, ठीक है दोस्तों, उस टेक्निक में कुछ खास बात रही होगी। उस टेक्निक का नाम क्या था? तो उस टेक्निक का नाम था फ्रेस्को टेक्निक से ये पेंटिंग्स बनाई जाती थी, यानी कि जो मुरल पेंटिंग्स थी वो फ्रेस्को टेक्निक से बनाई जाती थी, ठीक है दोस्तों। अब ये फ्रेस्को टेक्निक क्या होती है? दरअसल फ्रेस्को टेक्निक में सबसे पहले इस्तेमाल होता है एक मिट्टी का मिक्सचर बनाया जाता है, किसके साथ? गाय के गोबर के साथ, काव डंग के साथ और राइस हस्क, ठीक है, जो चावल के ऊपर उसकी उसका एक उसका जो खोल होता है उसको मिलाकर गाय के गोबर में मिट्टी के साथ एक एक ऐसा मिक्सचर बनाया जाता है जिसका दीवार पर लेप किया जाता है, ठीक है दोस्तों। जो चट्टान होती है गुफा की, उसकी दीवार पर पहले लेप किया जाता है, किसका? गाय के गोबर का, राइस हस्क का, चावल के खोल का और मिट्टी का। उससे एक परत बना दी जाती है रॉक सरफेस के ऊपर। उसके बाद फिर उसके ऊपर कोटिंग की जाती है लाइम प्लास्टर, यानी चूने का प्लास्टर की उसके ऊपर कोटिंग की जाती है। पहली लेयर आ गई मिट्टी की, ठीक है, मिट्टी के मिक्सचर की। दूसरी लेयर आ गई चूने की, ठीक है दोस्तों, दूसरी लेयर आ गई चूने की, और तीसरी, ठीक है, तीसरा फिर यहाँ पर कलर यानी कि पिगमेंट अप्लाई किया जाता था। क्या किया जाता था? कलर इसके ऊपर यहाँ पर कलर लगाया जाता था, ठीक है, यानी कि जो भी पेंटिंग करनी होती थी आप इसमें थर्ड लेयर में वो पेंटिंग करते थे। अब होता क्या था कि जब आप इन कलर्स को इसके गीले प्लास्टर पे अप्लाई करते थे तो ये गीला प्लास्टर क्या करता था, इन कलर्स को इस तरह से एब्जॉर्ब कर लेता था, इस तरह से सोख लेता था कि वो कलर आने वाले सदियों और हज़ारों साल तक भी वहीं बना रहता था और मिटता नहीं था, ठीक है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं अजंता की गुफाओं में जो पेंटिंग्स थी वो आज भी बहुत ज़्यादा अच्छी फिगर्स, अच्छी स्थिति में पाई जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने देखा कि हमें क्या एग्जाम्पल देखने को मिला कि भाई जो चट्टानें थी उनमें गुफाएं उसी तरह से बन रही थी जैसे मौर्यन काल में बनती थी, लेकिन अब यहाँ पे एक नया फीचर देखने को मिला, वो क्या था? वो हमें देखने को मिला पेंटिंग्स, ठीक है। कौन सी पेंटिंग्स? मुरल पेंटिंग्स। कैसे बनाई जाती थी?
फ्रेस्को टेक्निक से। ठीक है दोस्तों, फ्रेस्को टेक्निक से। वो पूछ सकता है आपसे कि फ्रेस्को टेक्निक में क्या क्या चीज़ें यूज़ होती हैं। राइस हस्क ऑप्शन में देगा, लाइम प्लास्टर देगा, उसके अलावा कुछ ऐसा भी दे सकता है जो शायद आप जो यूज़ ना होता हो आपको कंफ्यूज करने के लिए। इसलिए फ्रेस्को पेंटिंग में जो जो चीज़ें यूज़ होती हैं उनको आप याद रखिए। चलिए, ये फोटो है दोस्तों अजंता केव की और ये है एलोरा केव की फोटोज़। एलोरा केव की फ़ोटो है और ये एक बहुत ही सुंदर मंदिर है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए इस जो स्ट्रक्चर है इसको देखकर आपको किस मंदिर की याद आती है, मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। अजंता केव की यहाँ पर जब बात होती है तो अजंता केव हमें औरंगाबाद में देखने को मिलती है। कहाँ पर? महाराष्ट्र में। और इसमें टोटल उनतीस गुफाएं हैं। पूरी जो अजंता एक जो एरिया है गुफाओं का, उसमें पूरी उनतीस गुफाएं हैं, जिसमें से पच्चीस जो है विहार हैं और चार जो हैं चैत्य हैं। मैंने लास्ट क्लास में बताया था कि उनतीस को ऐसे याद करिए कि चा, चा, चा से चैत्य और चा से चार, तो चार इसमें चैत्य हैं, ठीक है, और पच्चीस इसमें विहार हैं। अब मैं आपको बता दूं कि विहार और चैत्य क्या होते हैं। तो दोस्तों, जब बुद्धिस्ट जो साधु होते थे वो एक जगह से दूसरी जगह घूमते थे, तो कुछ समय ऐसा आता था साल का जब बारिश होती थी, तूफान आते थे और वो एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा पाते थे, तो उनके रहने की व्यवस्था करने के लिए, यहाँ पर रुकने की व्यवस्था करने के लिए विहार बनाए जाते थे। विहार कुछ नहीं होता, बस एक तरह से कमरे, ऐसे कमरे होते हैं जहाँ पर साधुओं के, बुद्धिस्ट साधुओं के रुकने की जगह बनाई जाती है। और चैत्य क्या होते हैं? उन्हीं विहारों के आसपास, उन्हीं विहारों में, उन्हीं गुफाओं में वहाँ पर ऐसे कमरे बनाए जाते हैं जिनको पूजा के लिए, ठीक है, यानी कि प्रेयर के लिए, ठीक है, प्रेयर के लिए यूज़ किया जाए। तो चैत्य जो होते थे वो प्रेयर हॉल होते थे, प्रेयर हॉल होते थे, वहाँ पर प्रेयर्स की जाती थी बुद्धिस्ट साधुओं के द्वारा। और विहार जो होते थे वहाँ पर बुद्धिस्ट साधु रुकते थे, आराम करते थे और उसके बाद फिर आगे बढ़ते थे। तो ये है अजंता की गुफाएं, ठीक है दोस्तों। और कब बनी थी ये? दो सौ से बीसी से छह सौ पचास एडी, ठीक है दोस्तों, छह सौ पचास और दो सौ, लगभग साढ़े आठ सौ साल तक इन गुफाओं का निर्माण चलता रहा था। लगभग साढ़े आठ सौ साल, देखिए छह सौ पचास यहाँ से और दो सौ यहाँ से, तो लगभग कितना हो गया, साढ़े आठ सौ साल तक इन गुफाओं का निर्माण चलता रहा था। और इसमें आपको मेनली जो मिलेंगी, इसमें आपको मेनली मिलेंगी जो बुद्धिस्ट जो चीज़ें हैं, बुद्धिस्ट बुद्धिज्म जो धर्म है उससे ही रिलेटेड यहाँ पर पेंटिंग्स और आर्किटेक्चर आपको मिलेगा। तो जब भी अजंता केव्स की बात होगी तो इसमें आप याद रखिए कि ये बुद्धिज्म धर्म से काफ़ी ज़्यादा रिलेटेड है, यानी यानी कि यहाँ पर आपको बुद्धिज्म धर्म ही मिलेगा, ठीक है। और जो हरिसेना जो राजा थे, वाकाटाका किंग, उनके समय पर बुद्धिस्ट जो साधु थे उन्होंने भी यहाँ पर पेंटिंग्स बनाई और उसके अलावा यहाँ पर आर्किटेक्चर में योगदान दिया। ये देखिए, ये है अजंता केव।
इसकी शेप आप देखिए दोस्तों, पेपर में वो आपसे पूछ सकता है कि कौन सी ऐसी गुफा है, कौन सी ऐसी गुफाएं हैं जिसकी शेप एक घोड़े की नाल यानी कि हॉर्स शू जैसी है। ठीक है, हॉर्स शू जैसी है यानी कि घोड़े की नाल जैसी इसकी शेप है, आकृति, यानी कि जैसे कोई सी बन रहा हो सेमी सर्कुलर, ऐसी इसकी शेप है। तो वो कौन सी गुफा गुफा है दोस्तों? वो है अजंता गुफा। तो आपको इस एग्जाम्पल अजंता गुफा का याद रखना पड़ेगा कि कौन सी उसकी शेप कैसी है। अजंता गुफा में आपको फ्रेस्को पेंटिंग्स मिलेंगी। मैं ऑलरेडी समझा चुका हूं कि फ्रेस्को पेंटिंग्स का आखिर मतलब क्या होता है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर बात करते हैं कि इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं वो है कि इन पेंटिंग्स की जो खासियत है उनके बारे में कि यहाँ पर रेड कलर की आउटलाइन आपको दिखेगी। ठीक है, यूं करके कुछ आकृति बनी, उसमें रेड कलर की आउटलाइन मिलेगी और अंदर फिर उसमें कलर या चित्र मिलेगा। तो रेड कलर की आउटलाइन आपको देखने को मिलेगी। और जो सबसे खास बात है इसकी वो है कि इसमें ब्लू कलर जो है वो एब्सेंट है। ठीक है, तो जो ब्लू कलर है वो अजंता की गुफाओं में जो मुरल पेंटिंग्स है, जो फ्रेस्को टेक्निक से बनी है, उसमें आपको रेड कलर की आउटलाइन दिखेगी, लेकिन उसमें आपको ब्लू कलर जो है वो दिखेगा नहीं, वो मिसिंग होगा। ठीक है, तो ये फैक्ट्स याद रखेंगे। उसके अलावा यहाँ पर जो ये पेंटिंग्स हैं इनकी थीम क्या है ऑलरेडी बता चुका हूँ। कैसी है इनकी थीम? इनकी थीम है बुद्धिज्म। ठीक है, तो बुद्धिस्ट धर्म से रिलेटेड है, तो इसमें ज़्यादातर जो थीम आपको देखने को मिलेगी वो क्या मिलेगी? बुद्धिज्म से रिलेटेड। और उसमें भी खास तौर पर कौन सी चीज़ मिलेगी? जो है जातक कथाएं। ठीक है दोस्तों, जातक कथाएं। जातक कथाएं क्या होती हैं दोस्तों? जातक कथाएं जो होती है वो जो गौतम बुद्ध है, गौतम बुद्ध के जो पूर्व पिछला जन्म है, जो प्रीवियस बर्थ है, उसके बारे में बात करता है। जातक कथा जो गौतम बुद्ध के पिछले जन्म की बातें हैं, उनसे जो ज्ञान मिलता है, उनसे जो सीख मिलती है, उसके बारे में जातक कथा बात करती है। ठीक है दोस्तों, और जातक कथाओं पर आधारित चित्र आपको मिलेंगे कहां पर? अजंता की गुफाओं में। इसमें आपको उनतीस गुफाओं में से पांच जो गुफाएं हैं आपको मिलेगी, वहां पर आप देखने को मिलेगा कि हीनायना फेज। अब हीनायन क्या होता है दोस्तों, ये मैं आपको बता देता हूं। दरअसल क्या था, अगर आप देखेंगे बुद्धिज्म की, अगर आप हिस्ट्री देखेंगे, जो बुद्ध धर्म है, बुद्ध धर्म की जो इतिहास है, उसमें क्या था, गौतम बुद्ध गौतम बुद्ध गौतम बुद्ध बुद्ध की मृत्यु के बाद यहाँ पर जो इसको फॉलो करते थे, पहले हिनायन धर्म था। ठीक है, पहले हिनायन तरीके से फॉलो करते थे। जो राजा अशोका थे वो हिनायन बुद्धिज्म को मानते थे। हिनायन बुद्धिज्म में क्या होता है, आप यहाँ पर बुद्ध को एक, आप बुद्ध की प्रतिमा नहीं बनाते हैं, बुद्ध की मूर्ति नहीं बनाते हैं, और यहाँ पर आप बुद्ध को, यहाँ पर बुद्ध को भगवान के रूप में ना देखकर आप बुद्ध के बताए मार्ग पर चलते हैं और निर्वाण, आप बुद्ध जैसी स्थिति में जाने की, निर्वाण आप अचीव करने की कोशिश करते हैं, आप निर्वाण अचीव करने की कोशिश करते हैं और इसमें बुद्ध की आप मूर्ति बनाकर पूजा नहीं करते हैं। वहीं पर अगर फिर महायान बुद्धिज्म की बात की जाए तो गौतम बुद्ध के बाद महायान राजा अशोका के बाद यहाँ पर देखने को मिलता है, जब राजा कनिष्क आए, ठीक है, कनिष्क जो आए, राजा कनिष्क आए, कुषाण कुषाण जो साम्राज्य था उसके राजा कनिष्क जो आए, उसके समय पे यहाँ पर देखने को मिलता है, उनके समय में जो बुद्धिज्म है वो दो भागों में बट गया, किसमें, एक हीनायना में और एक महायान में। ठीक है दोस्तों, राजा कनिष्क के समय में बहत्तर एडी में बुद्धिज्म जो है हीनायन और महायान में टूट गया। महायान में क्या होता है, बुद्ध की बुद्ध की मूर्ति बनाकर पूजा होती है। ठीक है, मेन इसका डिफरेंस यही है। बाकी जब डिटेल में हम बुद्धिज्म को पढ़ेंगे तो हम इन सारी चीज़ों को और भी अच्छे से पढ़ेंगे और आप पाएंगे कि हीनायन और हीनायन और महायान से पहले भी कई प्रकार के बुद्धिज्म जो है वो चलते थे, जैसे थेरावाड़ा हो गया और उसके अलावा और भी हैं। ठीक है, तो आप देखेंगे कि बुद्धिज्म की फिलॉसफी, जब हम बुद्धिज्म धर्म को पढ़ेंगे तो हम यहाँ पढ़ेंगे। फिलहाल आप इस इस चीज़ को समझ लीजिए, मैंने आपको अंडरस्टैंडिंग के लिए बता दिया कि दो तरह के बुद्धिज्म बुद्धिज्म होते हैं, एक हिनायाना और एक महायाना। तो आपको देखने को मिलेगा कि बाद में आपको ज़्यादातर चीज़ें बाद में दिखेंगी जो है महायाना बुद्धिज्म से रिलेटेड आपको अजंता केव में मिलेंगी। ठीक है, चलिए तो अब यहाँ पे बात करता है कि अजंता केव में आपको जो अकाउंट्स हैं अजंता केव के बारे में आपको किस किसके कहाँ से जानकारी मिलती है, फाहियान और ह्युआनसांग जो एक एंशिएंट इंडिया में ट्रैवलर्स थे। ठीक है, एंशिएंट जो कि प्राचीन भारत में ये एक यात्री के रूप में आए थे और इन्होंने यहाँ के अकाउंट्स, यहाँ की जानकारी जुटाई थी। उनकी जानकारी से हमें मिलती है, किसके अजंता केव्स के बारे में हमें जानकारी मिलती है, फाहियान और हुआनसांग। फाहियान जो है दोस्तों ये चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त टू यानी कि विक्रमादित्य चंद्रगुप्त टू के समय में आया था, उनके शासनकाल में भारत में आया था। और हुआनसांग के बारे में बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में, बहुत कॉमन है, हुआनसांग कौन से भारतीय शासक के शासनकाल में भारत में आए थे जानकारी जुटाने और ट्रैवल अपनी अपनी डायरी बनाने। ठीक है दोस्तों, चलिए फाहियान का मैंने बताया चंद्रगुप्त टू के समय विक्रमादित्य चंद्रगुप्त टू के शासनकाल में फाहियान आए थे। तो हुआनसांग किसके शासनकाल में आए थे कमेंट बॉक्स में बताइए। चलिए, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कुछ इंपॉर्टेंट मूर्तियां हैं, कुछ स्कल्पचर्स, केव आर्किटेक्चर पढ़ रहे हैं उसके साथ हमें देखने को मिलता है कुछ उसमें स्कल्पचर्स भी थे। कौन से थे? एक बुद्ध का महापरिनिर्वाण स्कल्पचर बहुत फेमस है जो आपको अजंता की गुफा में देखने को मिलेगा। ठीक है दोस्तों, अजंता की गुफा में केव नंबर 26 में आपको देखने को मिलेगा महा महापरिनिर्वाण। महापरिनिर्वाण का जो मतलब है ये दोस्तों पाली लैंग्वेज में है, तो महापरिनिर्वाण का मतलब क्या होता है? उसका मतलब होता है कि बुद्ध का जो अंतिम समय है, ये उसकी बात कर रहा है, बुद्ध के अंतिम समय की ये बात कर रहा है। तो महापरिनिर्वाण यानी कि बुद्ध का अंतिम समय, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर आपको अजंता की गुफा में एक नागा जो किंग है उनका भी केव नंबर 19 में स्कल्पचर देखने को मिलता है। आइए देखते हैं। ये महापरिनिर्वाण ऑफ बुद्धिस्ट बुद्धिस्ट फिलोसफी, अगर आप बुद्धिज्म धर्म देखेंगे तो महापरिनिर्वाण यानी कि बुद्ध के आखिरी समय का जो स्कल्पचर है ये इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। तो क्वेश्चन वो बना देगा कि जहां पर बुद्ध की लेटी हुई प्रतिमा आपको मिलेगी, ठीक है दोस्तों, जहां पर गौतम बुद्ध की लेटी हुई प्रतिमा, ठीक है, आपको मिलेगी, वो कौन सी स्टेट को, कौन सी अवस्था को बताता है गौतम बुद्ध की, तो बताइए, ठीक है। तो जैसे आप देखेंगे श्रीलंका में भी आपको देखने को मिलेगा कि ऐसे आपको ऐसे ही स्ट्रक्चर की, गौतम बुद्ध के लेटे हुए स्ट्रक्चर की वहां पर पूजा की जाती है श्रीलंका में। तो आपको देखने को मिलेगा वो महापरिनिर्वाण जो आखिरी समय था बुद्ध का, उस समय की उनकी उस अवस्था में उस समय की प्रतिमा की वो पूजा करते हैं। उसके अलावा नाग किंग का आपको मिलेगा। तो ये आपको एग्जाम्पल याद रखने हैं। जब भी अगर मान लीजिए सिर्फ अजंता गुफा पर वो क्वेश्चन पूछ लिया उसने कि अजंता गुफा के आर्ट और आर्किटेक्चर पर क्वेश्चन लिखिए, आंसर लिखिए, तो उसमें आपको क्या मेंशन करना पड़ेगा, उसमें आपको पेंटिंग्स मेंशन करनी पड़ेगी, ठीक है दोस्तों, पेंटिंग आ जाएगी। उसके अलावा उसमें आपको क्या मेंशन करना पड़ेगा, उसमें चैत्य और विहार आ जाएगा, ठीक है दोस्तों, चैत्य और विहार कर दिया। चलिए उसके बाद आप क्या करेंगे, उसके बाद महापरिनिर्वाण बुद्धा और जो नाग किंग है आप इनकी बात उसमें चर्चा में कर सकते हैं, क्योंकि अजंता बहुत इंपॉर्टेंट गुफा है, इस पर डायरेक्ट स्पेसिफिक क्वेश्चन वो आपसे कभी भी पूछ सकता है, ठीक है। चलिए, तो और वैसे भी पूछ सकता है मेंस, अगर प्री की बात करें, प्री का वो आपसे पूछ लेगा कि अजंता गुफाएं में अगर आप जाएंगे तो कौन कौन से स्कल्पचर आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें एक महापरिनिर्वाण बुद्धा की बात कर देगा और एक आपको बात कर देगा किसकी, जो नाग किंग है उनकी बात कर देगा। चलिए अब बात करते हैं एलोरा केव की, ठीक है। एलोरा केव हमने ऑलरेडी फोटो आपको मैं दिखा देता हूं फिर से दोबारा एक बार। ये दोस्तों ये है एलोरा केव, ठीक है। इस टेम्पल का नाम आप बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में, मैंने पूछा था आपसे कि ये इस फोटो को देखकर आपको किस फेमस टेम्पल की याद आती है। चलिए तो अब यहाँ पर देखते हैं एलोरा केव्स, ठीक है। ये भी आपको मिलेगी सह्याद्री रेंजेस, यानी कि महाराष्ट्र में आपको ये वाली जो गुफाएं हैं एलोरा की, ये भी आपको मिलेगी वहीं पर। और इससे बात करें तो इसमें 34 केव्स हैं, उसमें कितनी थी, उसमें 29 केव्स थी। और सारी कैसी थी, सारी बुद्धिस्ट थी। किसमें, अजंता में। अजंता में सारी बुद्धिस्ट केव्स थी, सारी चौंतीस जो उनतीस केव्स थी। यहाँ पर एलोरा में आपको 34 केव्स मिलेंगी और कैसी मिलेंगी, ब्राह्मणिकल यानी हिंदू धर्म से रिलेटेड, बुद्धिस्ट और जैन, यानी कि एलोरा में आपको तीनों धर्म से रिलेटेड गुफाएं मिलेंगी, जबकि अजंता में आपको सिर्फ एक ही धर्म से रिलेटेड जो गुफाएं होती है वो ही आपको मिलती है और वो है बुद्धिस्ट। चलिए अब ये इसका जो डेवलपमेंट का पीरियड है ये पाँच पांचवी से ग्यारहवीं शताब्दी, ठीक है दोस्तों। और इसका आप देखिए अजंता का आप देखिए तो अजंता का जो था कब दो सौ से साढ़े छः सौ, दो सौ बीसी से दो सौ बीसी से साढ़े छः सौ एडी, और इसकी शुरुआत कब हुई? फिफ्थ, यानी कि लगभग छः सौ, ठीक है, लगभग चार सौ एडी से लगभग हज़ार एडी तक ये चलता है। ठीक है दोस्तों, फिफ्थ सेंचुरी इसका मतलब 400 एडी और इलेवेंथ सेंचुरी मतलब हज़ार एडी तक की बात करता है। तो आप देख सकते हैं दोनों के समय में आपको डिफरेंस पता होना चाहिए कि अजंता की गुफाएं जो है वो पहले बननी शुरू हो गई थी एलोरा की गुफाएं से, और एलोरा, एलोरा की जो गुफाएं हैं वो अजंता की गुफाओं के काफ़ी समय बाद देखने को मिलती है। तो एक डिफरेंस ये पता चल गया, नंबर का डिफरेंस पता चल गया, धर्म का डिफरेंस पता चल गया कि भाई ये तीन धर्म से है, वो एक ही धर्म से बिलोंग करती है। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर अगर एलोरा की बात करें तो एलोरा में जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसमें हमने पढ़ा कि जो अजंता की गुफाएं थी उसमें महापरिनिर्वाण ऑफ बुद्धा पढ़ा, नाग नाग जो किंग था उसको पढ़ा। यहाँ पर आपको मिलेगा जो केव नंबर 10 है, यहाँ पर आपको बुद्धिस्ट चैत्य भी मिलेंगे, ठीक है, जिसको विश्वकर्मा केव कहते हैं, याद रखेंगे, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा जहाँ पर आपको बुद्धिस्ट जो है, बुद्धिस्ट बुद्ध बुद्ध जो है गौतम बुद्ध, ये आपको व्याख्यान मुद्रा में दिखेंगे, किसमें? बोधि ट्री में। तो अगर वो आपको क्वेश्चन बना के बोल दे कि भाई बुद्ध जो है व्याख्यान मुद्रा में दिखते हैं, आपको व्याख्यान मुद्रा में दिखते हैं अंडर बोधि ट्री, कहाँ पर? अजंता केव में। अगर बोले कि अजंता केव में बुद्ध जो है वो व्याख्यान मुद्रा में दिखते हैं तो ये स्टेटमेंट क्या होगी? गलत, क्योंकि वहां पर जो गौतम बुद्ध हैं अजंता केव में वो व्याख्यान मुद्रा में नहीं दिखते, वो महापरिनिर्वाण मुद्रा में दिखते हैं आपको। चलिए समझ आया। अब कहता है कि केव नंबर 14 की बात करता है तो ये है यहाँ पर रावण की खाई, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे कि रावण की खाई आपको कहाँ मिलेगी? अजंता एलोरा की गुफाओं में। उसके अलावा दशावतार टेम्पल आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों दशावतार टेम्पल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब टेम्पल आर्किटेक्चर की नॉर्थ इंडिया, उत्तरी भारत में जब मंदिर बनने शुरू हुए थे पूरे एक कंप्लीट स्ट्रक्चर की फॉर्म में, तो आपको देखने को मिलेगा उनमें से सबसे पहले स्ट्रक्चर्स में से दशावतार जो टेम्पल है उसका नाम आता है। इसको हम टेम्पल आर्किटेक्चर में पढ़ेंगे। उसके बाद सबसे ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है केव नंबर 16, जिसको बोलते हैं यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कैलाश टेम्पल या कैलाशनाथ टेम्पल भी कह लीजिए। भगवान शिव को ये टेम्पल समर्पित है। और राष्ट्रकूटा किंग जो थे, राष्ट्रकूटा जो शासनकाल था, आप देखेंगे राष्ट्रकूटाज भी हम पढ़ेंगे, चालुक्याज के बाद राष्ट्रकूटाज आए थे। कहाँ पर? जो महाराष्ट्र का रीजन था दोस्तों, महाराष्ट्र का रीजन था, यहाँ पर आपको मिलेंगे वाकाटकाज मिलेंगे, उसके बाद चालुक्याज मिलेंगे, उसके बाद राष्ट्रकूटाज आपको देखने को मिलेंगे।
लगभग आठ सौ एडी के आसपास। तो यहाँ पर 800 एडी के बाद आपको राष्ट्रकूटास देखने को मिलेंगे। तो राष्ट्रकूटा किंग जो थे कृष्णा वन, ठीक है, कृष्णा ए प्रथम, उन्होंने यहाँ पर कैलाशनाथ टेम्पल यानी कि एलोरा की केव नंबर 16 में बनवाया था। और आपको मैंने बता दिया कि महाराष्ट्र का जो रीजन है यहाँ पे वाकाटा के बाद चालुक्य आए, फिर राष्ट्रकूटा आए, और उस राष्ट्रकूटा साम्राज्य के राजा थे कौन से, कृष्णा वन। चलिए, और इसकी खास बात यह है कि एक ही चट्टान, मोनोलिथ, पूरी एक ही चट्टान से मिलकर बना एक बहुत ही सुंदर मंदिर है। अभी आपको फोटो दिखाऊंगा और आपको इसमें देखने को मिलेगा एक ऐसा स्कल्पचर देखने को मिलेगा जिसमें रावण जो है, रावण जो है वो जब कैलाश पर्वत को हिला रहे थे तो उसका भी आपको बहुत सुंदर स्कल्पचर देखने को मिलेगा, ठीक है। और उसके अलावा केव नंबर 21 में रामेश्वर टेम्पल आपको देखने को मिलेगा। केव नंबर 29 में ढूमर लेना आपको देखने को मिलेगा। और इसके बाद आपको दो जैन गुफाएं भी मिलेंगी जिनको हम इंद्र सभा और जगन्नाथ सभा भी कहते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इंद्र सभा और जगन्नाथ सभा वो क्या है, वो एक वो जैन गुफाएं हैं। इंद्र सभा और जगन्नाथ गुफा जो है वो जैन सभाएं हैं और वो कहाँ देखने को मिलती है, वो आपको देखने को मिलेगी एलोरा की गुफाओं में। फिलहाल जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है रावण शेकिंग माउंटेन्स, ठीक है, किस में मिलेगा आपको, ये मिलेगा आपको कैलाश टेम्पल में, ठीक है, केव नंबर 16 कैलाश टेम्पल में आपको देखने को मिलेगा रावण शेकिंग माउंटेन, यानी जिसमें रावण जो है कैलाश पर्वत को हिला रहे हैं। देखिए ये रावण है, ये शिव पार्वती ऊपर बैठे हैं, शिवजी ऊपर बैठे हैं और रावण जो है वो नीचे से पर्वत को हिलाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं कि ये एक बहुत ही सुंदर कहाँ मिलेगा, कैलाशनाथ की केव नंबर 16 कैलाश टेम्पल। उसके अलावा ये दशावतार टेम्पल है दोस्तों, ठीक है, एलोरा का दशावतार। देखिए कितना सिंपल टेम्पल है, इसमें ऊपर शिखर भी अभी एब्सेंट है, इसमें शिखर भी आपको देखने को मिलेगा, शिखर भी इसमें नहीं है, ठीक है दोस्तों, शिखर भी इसमें नहीं है। तो ये बताता है कि जब टेम्पल बनने शुरू हुए थे, जब टेम्पल आर्किटेक्चर की शुरुआत हुई थी, ये लगभग तब का एक टेम्पल है, ठीक है दोस्तों। चलिए कहाँ पर था, देखिए दशावतार टेम्पल आपको मिलेगा केव नंबर 15 में एलोरा की गुफाओं में। तो ये सारे एग्जाम्पल हमें याद रखने हैं क्योंकि वो पेपर में डायरेक्ट पूछ लेता है इन पे कि दशावतार टेम्पल एलोरा में है या अजंता में है या फिर किसी दूसरी किसी गुफा में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। ये देखिए जिस टेम्पल की मैं बात कर रहा था, कैलाशनाथ टेम्पल, बहुत ही सुंदर है और आर्किटेक्चर का ये बहुत ही शानदार नमूना है। आप देख सकते हैं एक ही चट्टान से काट के इतना बड़ा स्ट्रक्चर बना है। लोग देखिए कितने ज़्यादा छोटे इस टेम्पल के आगे दिख रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं कितना विशाल ये स्ट्रक्चर होगा, ठीक है दोस्तों। और नक्काशी देखिए, स्कल्पचर मेकिंग, यानी कि आर्किटेक्चर प्लस स्कल्पचर एक दूसरे के साथ साथ चलते हैं। और पेपर में जब वो पूछेगा तो आप उसका एग्जाम्पल कैलाशनाथ टेम्पल भी दे सकते हैं।
उसके अलावा बाघ केव्स हैं यहाँ पर। बाघ केव्स आप देखिए मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिलेगी बाघ केव्स, जिसमें नौ बुद्धिस्ट केव्स हैं और ये सिक्स्थ सेंचुरी एडी यानी कि लगभग 500 एडी का जो समय था उसमें यहाँ पर इसको डेवलप किया गया था। और इसकी खास बात यह है कि ये अजंता की जो केव्स हैं आपको उनके जैसी देखने को मिलेंगी, उनमें उसके जैसी देखने को मिलेगी। इसका मतलब क्या है, पहले तो आप देखिए ये बाघ केव्स हैं, ठीक है, इसकी फोटो आपको यहाँ पर कहीं विहार जो होंगे ऐसे देखने को मिलेंगे, क्योंकि बुद्धिस्ट केव्स थी तो जाहिर सी बात है कि ये जो होंगे ये कहीं विहार या फिर चैत्य जैसा कोई स्ट्रक्चर रहा होगा। और दूसरी जो अजंता की गुफाओं से मिलती जुलती इसकी बात है वो क्या है, वो है इसके अंदर ये मुरल पेंटिंग्स। ठीक है दोस्तों, अजंता की गुफाओं को हमेशा याद रखना है मुरल पेंटिंग्स के लिए। जब भी बात होगी मुरल पेंटिंग्स की तो अजंता की गुफाओं का नाम हमेशा आएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये आपको देखने को मिलेगी कहाँ पर, बाघ केव्स में, जो कि है आपके मध्य प्रदेश में। उसके बाद इंपॉर्टेंट जो केव है वो है बुद्धिस्ट साइट है, ये भी ये है जूनागढ़ की, यहाँ पे गुजरात में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको ऐसा कोई एक पर्टिकुलर एकदम बिल्कुल गुफा जैसा स्ट्रक्चर तो देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन इसका एक इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है जिसको बोलते हैं ऊपरकोट। ठीक है दोस्तों, इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है जिसको बोलते हैं ऊपरकोट। उसकी फोटो मैं आपको दिखा देता हूं, ये लीजिए, ये देखिए, ये ऊपरकोट क्या है। ऊपरकोट हमने सीटाडेल पढ़ा था। सीटाडेल क्या होता है, एक किले जैसी आकृति होती है, कोई किले जैसी आकृति बने, कुछ बिल्डिंग सा दिखे हमें, तो ये जो है ऊपरकोट क्या है, एक किले जैसी कुछ आकृति है, ये पर्टिकुलर प्रॉपर एक गुफा नहीं है। तो ये कहाँ आपको देखने को मिलेगी, ये मिलेगी आपको जूनागढ़ केव्स में। इसका एग्जाम्पल याद रखना है, वो क्वेश्चन में पूछ लेगा कि ऊपरकोट आपको किस गुफा में देखने को मिलेगा, तो उसका सही जवाब क्या होगा, उसका जवाब होगा जूनागढ़ की गुफाएं, जो कि गुजरात में आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद आती हैं नासिक की केव्स। नासिक की केव्स आपको पता है कहाँ होंगी, बिल्कुल महाराष्ट्र में होंगी, ठीक है। और ये 24 बुद्धिस्ट गुफाएं हैं जिनको पांडव लेनी के नाम से भी जाना जाता है। अब पांडव लेनी एक अलग से शब्द इसमें आ गया है, तो ये भी हमें याद रखना है। क्यों? क्योंकि वो आपसे क्वेश्चन में पूछ लेगा कि इनमें से निम्नलिखित में से कौन सी गुफाओं को पांडव लेनी के नाम से भी जाना जाता है, तो आपको पता होना चाहिए उस समय उसको क्या बोलना है, उसका नाम है नासिक केव्स। तो नासिक केव्स आपको पता है कि पांडव लेनी के नाम से भी जानी जाती है। और पहली शताब्दी में, फर्स्ट सेंचुरी एडी में इसका जो है निर्माण हुआ। और हीनायना पीरियड, ठीक है दोस्तों, हीनायना पीरियड की भी इसमें आपको चीज़ें देखने को मिलेंगी और बाद में महायाना पीरियड की बातें आपको देखने को मिलेगी। मैंने बताया कि बहत्तर जो एडी का जो समय था, यहाँ पर बुद्धिज्म जो था वो हीनायना और महायाना में टूटा। और बात हो रही है फर्स्ट सेंचुरी, फर्स्ट सेंचुरी यानी जीरो से निन्यानवे एडी, और ये बात है बहत्तर एडी की। तो जाहिर सी बात है कुछ कुछ हिनायना का भी आपको इसमें देखने को मिलेगा इन्फ्लुएंस, और कुछ कुछ आपको इसमें देखने को मिलेगा महायाना बुद्धिज्म जो है उसका भी इन्फ्लुएंस देखने को मिलेगा।
ठीक है। तो आइडल्स ऑफ बुद्ध आपको यहाँ पे मिलेंगे। क्यों आइडल्स ऑफ बुद्ध कहाँ मिलते हैं, कौन से बुद्धिज्म में हम भगवान बुद्ध की मूर्ति के रूप में पूजा करते हैं, वो है यहाँ पर महायाना बुद्धिज्म, ठीक है दोस्तों। तो महायाना बुद्धिज्म में आपको मूर्तियां देखने को मिलेगी कहाँ पर, नासिक केव्स में, ठीक है दोस्तों। चलिए, और यहाँ पर वाटर मैनेजमेंट का एक्सेलेंट एग्जाम्पल देखने को मिलता है। तो अगर बात की जाए पांडव लेनी की तो किसको बोलते हैं, नासिक केव्स को। और अगर उसमें वाटर मैनेजमेंट कहाँ पे मिलता है, नासिक केव में। ऊपर कोट कहाँ मिलता है, ऊपर कोट मिलता है जूनागढ़ केव्स में। जूनागढ़ केव्स में क्या मिलता है हमें, ऊपर कोट, ठीक है दोस्तों, ये रहा ऊपर कोट। तो छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, इसमें कुछ बहुत लंबी चौड़ी बातें नहीं हैं, कुछ छोटे छोटे पॉइंट्स हैं। अगर आपको याद है तो पेपर में आप इसको तुरंत देखते ही आपका टाइम भी नहीं लगेगा, आप इसको इतनी स्पीड से इस क्वेश्चंस को अटैक करेंगे कि आपका टाइम भी नहीं लगेगा। तो इसलिए दोस्तों बहुत आसान चीज़ें हैं ये, बहुत ही आसान चीज़ें हैं। अगर आपको एग्जाम्पल याद हैं तो आप मेंस में अच्छा क्वेश्चन लिख पाएंगे। एग्जाम्पल याद होना, ठीक है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि Prelims में तो देखिए आपको ऑप्शन सामने होता है, ठीक है, Prelims में ऑप्शन सामने होता है। अगर आपको पूरा एग्जैक्ट याद भी नहीं है तो आप ऑप्शन देख के आपको याद आ जाएगा। लेकिन अगर बात की जाए मेंस की तो आप देखेंगे कि मेंस में एक आंसर तभी अच्छा बनेगा, एक आंसर में वजन तभी आता है जब दोस्तों आप उसमें एग्जाम्पल देंगे। तो आपको एग्जाम्पल बिल्कुल एकदम सटीक एग्जाम्पल याद होना चाहिए, जैसे रावण की खाई, ठीक है, रावण शेकिंग माउंटेन, एलोरा की गुफा की जब स्कल्पचर की बात करेंगे तो कुछ खास एग्जाम्पल याद होने चाहिए। उसी अला, उसी के अलावा अगर आप गुप्ता काल की बाकी गुफाओं की बात करेंगे तो उसमें भी आपको ऐसे बात करनी पड़ेगी, जैसे पांडव लेनी की बात करनी होगी, जूनागढ़ की बात करनी होगी, ठीक है दोस्तों। तो कुछ एग्जाम्पल हमेशा याद रखिए। फिर एक बोरीवली मुंबई में, महाराष्ट्र में, यहाँ पर माउंट परीर केव्स के नाम से जानी जाती है कौन सी, महामंडपेश्वर केव। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट केव है क्योंकि खुद में ये अकेला ही आपको एक ऐसा एग्जाम्पल दिखेगा जो पहले एक हिंदू केव होती थी, हिंदुइज्म से रिलेटेड केव्स होती थी, जिनको बाद में कन्वर्ट कर दिया किसमें, क्रिश्चियन केव्स में। तो पहली कोई ऐसी केव आपको देखने को मिलेगी एग्जाम्पल जिसमें आपको क्रिश्चियन भी धर्म आपको उसमें देखने को मिलेगा, और एक धर्म से बदलकर दूसरे धर्म में जब उसे कर दिया गया तब उसमें आपको बदलाव देखने को मिलेगा, यानी कि कन्वर्टेड फॉर्म में और प्लस क्रिश्चियन केव आपको देखने को मिलेगी। अभी तक हम बुद्धिज्म, जैनिज्म और हिंदुइज्म कर रहे थे, लेकिन क्रिश्चियन समय की क्रिश्चियन केव भी आपको देखने को इंडिया में मिल गई है, और वो कौन सी है, वो है मंडपेश्वर केव्स, ठीक है दोस्तों। तो इसका एग्जाम्पल आपको बिल्कुल याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये कब की है, ये लेट गुप्ता समय की है दोस्तों, ठीक है, लेट गुप्ता समय की। चलिए, और ये पहली ब्राह्मणिकल यानी कि हिंदू धर्म से रिलेटेड, हिंदू धर्म से जुड़ी हुई ये पहली ऐसी केव थी जो आपको देखने को मिलेगी। चलिए।
उसके बाद आती है उदयगिरी केव, ठीक है। उदयगिरी केव जो आती है मध्य प्रदेश में मिलेंगी। कहाँ मिलेंगी आपको? मध्य प्रदेश के विदिशा में आपको उदयगिरी केव देखने को मिलेंगी। इसकी शुरुआत जो हुई थी बनाने की, इनकी स्टार्टिंग कब हुई थी? वो हुई थी पाँच सेंचुरी एडी में चंद्रगुप्त टू जो विक्रमादित्य थे उनके समय पे, ठीक है। विक्रमादित्य चंद्रगुप्त टू के समय पे उदयगिरी केव्स बननी शुरू हुई थी। कहाँ पर? मध्य प्रदेश में और विदिशा में जो है फिफ्थ सेंचुरी एडी यानी लगभग 400 एडी के जो बाद का समय है उसको हम कहते हैं फिफ्थ सेंचुरी एडी, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट आपको सबसे इंपॉर्टेंट स्कल्पचर जो मिलेगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल याद होना चाहिए। आपसे पूछ लेगा कि भाई बताइए जो भगवान विष्णु का, भगवान विष्णु का जो बोर इनकारनेशन है यानी वराह जो रूप है भगवान विष्णु का वराह रूप आपको कौन सी गुफा में देखने को मिलेगा? तो उसका सही जवाब है मध्य प्रदेश की उदयगिरी केव्स में आपको वराह जो इनकारनेशन है वो आपको देखने को मिलता है भगवान विष्णु का, और उसकी फोटो आप ये देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। ये वराह अवतार है भगवान विष्णु का, तो आपको याद रखना होगा कि वराह अवतार भगवान विष्णु से रिलेटेड है और कहाँ उसका एग्जाम्पल देखने को मिलेगा आपको मध्य प्रदेश की उदयगिरी गुफाओं में, ठीक है। और ये अर्लीएस्ट स्कल्पचर जो है हिंदू धर्म से रिलेटेड जो सबसे पहले स्कल्पचर्स मूर्तियां देखने को कहीं मिलती हैं उनमें से ये उसका एक एग्जाम्पल है। तो जब भी बात होगी कि हिंदू धर्म के अगर स्कल्पचर्स की बात करोगे तो उसमें आप वराहा जो एग्जाम्पल है इसका दे सकते हैं, एलोरा का एग्जाम्पल दे सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो हमें दो एग्जाम्पल देखने को मिल गए हिंदू धर्म से रिलेटेड जो स्कल्पचर हैं, ठीक है। उसके अलावा जैन जो जो बुद्धिस्ट जो स्कल्पचर हैं उसके एग्जाम्पल हम ऑलरेडी कई सारे पढ़ चुके हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए ठीक है, चलिए तो यहाँ पर बात की, आगे बढ़ते हैं। ये देख लिया हमने बिल्कुल। अब हमने आर्किटेक्चर जो है, आर्किटेक्चर गुप्ता समय का वो ख़त्म कर लिया है। उसमें हमने केव आर्किटेक्चर पढ़ा जिसमें हमने अजंता, एलोरा, जूनागढ़, बाघ केव्स और उसके अलावा मंडपेश्वर केव्स और नासिक केव्स हमने उसमें पढ़ी। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट जो दूसरा पार्ट है स्ट्रक्चर का, आर्किटेक्चर का, वो है स्तूपा, ठीक है दोस्तों। वो क्या है? वो है स्तूपा। यहाँ पे कहता है कि जो स्तूप बनने की जो तरीका था जो डिक्लाइन हो गया, स्तूप बनने की जो फ्रीक्वेंसी थी, ज़्यादातर अब स्तूप उतने इसमें गुप्ता काल में नहीं बने, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं हमें गिरावट देखने को मिली नंबर ऑफ स्तूपास जो बनते थे। लेकिन कुछ फेमस स्तूप हैं जो अभी भी आपको देखने को मिलेंगे, जो गुप्ता काल में थे और अभी भी आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें फेमस है एक धामेक स्तूपा, ठीक है, सारनाथ में आपको मिलेगा, ठीक है, धामेक स्तूपा सारनाथ में मिलेगा। फोटो याद रख लीजिए, एक बेल जैसे होती है, एक बेल की शेप में आपको ये स्तूप मिलेगा। कौन सा स्तूपा? धामेक स्तूपा। मुझे बताइए मौर्यन समय का एक एग्जाम्पल, चलिए मैं बता देता हूँ, इसका एग्जाम्पल है आपको मिलेगा सांची स्तूपा, ठीक है। मौर्यन समय में सांची स्तूपा हमने पढ़ा था। पोस्ट मौर्यन समय का एग्जाम्पल बताइए, पोस्ट मौर्यन।
पोस्ट मौर्यन समय का एग्जाम्पल बताइए, भरहुत स्तूपा, भरहुत स्तूपा, ठीक है। पोस्ट मौर्यन का कौन सी बात करता है? भरहुत स्तूपा। तो कभी भी अगर अगर स्पेसिफिक, अगर वो खास तौर पर आपसे जो स्तूप आर्किटेक्चर है अगर उसी पे क्वेश्चन पूछ ले तो आप अलग अलग समय के स्तूप का एग्जाम्पल दे सकते हैं, जिसमें मौर्यन समय की बात कर सकते हैं, ठीक है, सांची का एग्जाम्पल देंगे। पोस्ट मौर्यन में किसका देंगे? भरहुत का एग्जाम्पल देंगे। और उसके बाद अगर फिर आप जब गुप्ता पे आएंगे तो जब गुप्ता पर आएंगे तो आप यहाँ पर एग्जाम्पल दे सकते हैं धामेक स्तूपा का। और उसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट स्तूपा है धामेक स्तूपा के अलावा गुप्ता समय का, वो है चौखंडी स्तूपा। उसकी फोटो आप देख लीजिए दोस्तों, ये न्यूज़ में रहा है पिछले साल, इसलिए मैंने आपको ऐड किया है यहाँ पर, आपको पता होना चाहिए। ये है चौखंडी स्तूपा जो खुद सारनाथ में है, ये भी सारनाथ में है। अब आप मुझे एक क्वेश्चन का जवाब दीजिए, और अगर आपको नहीं पता है तो इसको सर्च कीजिए, ठीक है दोस्तों। क्यों? क्योंकि ये चीज़ न्यूज़ में रही है और आपको पता होना चाहिए कि art and culture की कौन कौन सी चीज़ें हैं जो न्यूज़ में रहती हैं, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है स्टैटिक का भी। तो मुझे ये बताइए, ये जो स्ट्रक्चर है, ये मैं आपको बता देता हूँ आधा, कि ये जो ऊपर स्ट्रक्चर है इस स्तूप के ऊपर, ये बाद में ऐड किया गया है किसी मुगल शासक के द्वारा, ठीक है। किसी मुगल शासक ने इसको बाद में इस धाम, इस जो चौखंडी स्तूप है इसके ऊपर ऐड करवाया था। उस मुगल शासक का यहाँ पर आप मुझे नाम बताइए, उस मुगल शासक का मुझे कमेंट बॉक्स में नाम बताइए कि किस मुगल शासक ने जो चौखंडी स्तूप है उसके ऊपर ये एक ऐसा स्ट्रक्चर बनाया था, ठीक है दोस्तों, ऑक्टागोनल अष्टभुज स्ट्रक्चर बनाया था। चलिए बताइए। तो स्कल्पचर्स जो थे यहाँ पर बात करते हैं, और क्या हुआ स्कल्पचर्स में, ठीक है। तो स्कल्पचर्स में यहाँ पर अब आते हैं, हमने पढ़ लिया, हमने आर्किटेक्चर पढ़ लिया। आर्किटेक्चर में क्या पढ़ा हमने? हमने केव्स पढ़ी, हमने क्या पढ़ा, और हमने यहाँ पर पढ़ा स्तूप, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पर बात करेंगे स्कल्पचर की। तो गुप्ता समय का जो स्कल्पचर था, पोस्ट मौर्यन समय का स्कल्पचर को याद कीजिए, उसमें हमने सबसे इंपॉर्टेंट चीज पढ़ी थी, एक अमरावती स्कूल, एक गंधार स्कूल और एक मथुरा स्कूल, ठीक है। हमने स्कल्पचर को तीन अलग अलग स्कूलों से पढ़ा था। कब? पोस्ट मौर्यन समय में। तो पोस्ट मौर्यन समय में जो स्कल्पचर्स थे वो हमने कैसे पढ़े थे? वो अमरावती स्कूल, गंधार स्कूल और मथुरा स्कूल के माध्यम से पढ़े थे। यहाँ पे देखेंगे अब स्कल्पचर्स में और क्या डेवलपमेंट हुई। तो यहाँ पे स्कल्पचर्स का एक और नया स्कूल देखने को मिलता है, कहाँ पर? सारनाथ में। तो क्वेश्चन में बोल देगा कि सारनाथ के आसपास जो school, Sarnath school of sculpture जो है वो कहाँ से बिलोंग करता है, तो आपको पता होना चाहिए कि वो गुप्ता काल से बिलोंग करता है, ठीक है। और यहाँ पर क्या यूज होता था, जैसे अगर आप बात करें अमरावती, तो अमरावती में क्या यूज होता था? यहाँ पे व्हाइट मार्बल यूज होता था। गंधार में क्या यूज होता था? यहाँ पर ब्लू और ग्रे सैंडस्टोन यूज होता था और मथुरा में मथुरा में रेड सैंडस्टोन यूज होता था। इसी इसी तरह से सारनाथ का जो स्कूल है गुप्ता समय का, यहाँ पर क्रीम कलर का सैंडस्टोन यूज होता था दोस्तों, क्रीम कलर का सैंडस्टोन यहाँ पर यूज होता था। और इसके अंदर जो स्कल्पचर्स थे, उसके अलावा मेटल के स्कल्पचर्स भी यहाँ पर बनते थे, मेटल के ब्रॉन्ज के स्ट्रक्चर स्कल्पचर्स बनते थे, मेटल के स्कल्पचर्स बनते थे। तो आप देखेंगे उन स्कल्पचर्स को काफ़ी अच्छे कपड़े पहने हुए दिखाया जाता था, ठीक है। यहाँ पर स्कल्पचर्स को भी कपड़ों में दिखाया जाता था, ठीक है दोस्तों। और जो स्कल्पचर होता था उसके चारों तरफ आपको देखने को मिलेगा जो हेड होता है किसी भी जो बुद्ध का जो हेड होता है उसके पीछे एक हेलो होता है, ठीक है। हेलो मतलब किसी भी एनलाइटन स्टेट में किसी भी जागृत व्यक्ति को जब दर्शाया जाता है तो उसके पीछे कुछ प्रकाश जैसा ऐसा दिखाया जाता है। तो जब हमने बात की थी गंधार स्कूल ऑफ art की, तो गंधार स्कूल और ऑफ art में आप देखेंगे बुद्ध के पीछे जो हेलो था, ये ये जो आकृति थी गोल, ये थोड़ी छोटी थी, ठीक है। वहीं फिर जब हमने मथुरा स्कूल में देखी तो ये थोड़ी बड़ी हो गई। उसी तरह से जब हम यहाँ देखते हैं कि जो हेलो था कहाँ पर, इसमें सारनाथ स्कूल में ये काफ़ी ज़्यादा शानदार तरीके से डेकोरेटेड था, आप फोटो में देख सकते हैं। ये है क्रीम सैंडस्टोन में, ठीक है, क्रीम सैंडस्टोन में सारनाथ जो बुद्ध हैं आपको देखने को मिलेगा, क्रीम कलर का है। और जो हेलो है एक तो बड़ा है और दूसरा काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से इसको सजाया और डेकोरेट किया गया है। वहीं पे सुल्तानगंज बुद्ध एक सबसे ज़्यादा कभी भी आपके दिमाग में दोस्तों जब भी आप बुद्ध जब भी आप गुप्ता समय का स्कल्पचर की बात करेंगे तो आपको यहाँ पर सुल्तानगंज बुद्धा याद रखना ही होगा, आप चाहे कुछ भी भूल जाएं, आपको सुल्तानगंज बुद्ध याद होने चाहिए, क्योंकि ये एक खड़ी, ठीक है दोस्तों, एक स्टैंडिंग पोजीशन यानी कि खड़े खड़ी मुद्रा में खड़े हुए हैं जिसमें बुद्ध, और इन्होंने यहाँ पर ये एक चोगा भी पहना हुआ है जो कि आमतौर पर आपको किसी और बुद्ध की प्रतिमा में देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है दोस्तों। आपको देखने को मिलेगा कि इन्होंने चोगा पहना हुआ है और ये खड़े हुए हैं यहाँ पर महात्मा बुद्ध। और ये कौन सा स्कल्पचर है? सुल्तानगंज बुद्धा, ये गौतम बुद्ध का जो स्कल्पचर है ये गुप्ता समय का संबंध रखता है, ठीक है दोस्तों। तो ये था गुप्ता समय का दोस्तों art and architecture. I hope art and culture ये गुप्ता समय का हमने पूरा कंप्लीट कर लिया है। अगली जो क्लास होगी हम उसमें पढ़ेंगे टेम्पल आर्किटेक्चर, टेम्पल आर्किटेक्चर पढ़ेंगे। और ये वहाँ पर हम सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ जो चैप्टर शुरू करने वाले हैं वो है टेम्पल आर्किटेक्चर। और बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से और बहुत ही आसान भाषा में टेम्पल आर्किटेक्चर को समझते जाएंगे। I hope जैसे अभी तक मैंने आपको पढ़ाया है, जैसे आपने मेरे साथ पढ़ा है अभी तक दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको सारी चीज़ें समझ आई हैं। मैंने ऑलमोस्ट हर चीज़ आपको पिक्चर के माध्यम से ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लेन करके समझाने की कोशिश की है। उसी तरह से टेम्पल आर्किटेक्चर को पढ़ेंगे, बच्चों को काफ़ी समस्या होती है इसमें, लेकिन हम इसको पूरी आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। टेम्पल आर्किटेक्चर पढ़ेंगे और इसी तरह से आर्क जो art and culture की हमारी क्लास है इसमें जुड़ते रहेंगे शाम को छः बजे। ठीक है दोस्तों, तो आपको ध्यान रखना है कि दो बजे आपको जुड़ना है हिस्ट्री की क्लास से, two P M history and six P M art and culture. तो आपको पूरा ध्यान रखना है यहाँ पर अपनी हिस्ट्री का और हमारे साथ आपको जुड़े रहना है। हम आपकी हिस्ट्री का हम ध्यान रखेंगे। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है, जितने लोग हैं उन सब तक पहुंचानी है और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे साथ बने रहना है, पढ़ाई करनी है, अपना ध्यान रखना है दोस्तों। पढ़ते रहिए। शुक्रिया, धन्यवाद।